हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स चलिए सीखते हैं हम लोग Ceragon Commissioning के बारे में। Ceragon का जो आईडी होता है उसको हम किस प्रकार हम लोग कमीशनिंग करेंगे, तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। और हाँ, अगर न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पे आपको जो है टेक्निकल वीडियो आपको देखने के लिए मिलेगा, जो आपके लिए, आपके नॉलेज के लिए अच्छा होगा और आप किसी दूसरे कंपनी में जंप करते हैं तो आपका इंटरव्यू के लिए भी हेल्प करेगा। तो चलिए देखिए पूरा वीडियो को। तो लॉगिन जब हम लोग करते हैं तो यहाँ पे हम लोग डिफ़ॉल्ट आईपी डाल, डालते हैं one ninety two dot one sixty eight dot one one आपको डालना है जब आपका न्यू Ceragon आईडी है तो, ठीक है। अगर आपका ऑलरेडी वर्किंग में है तो आपको आईपी लेना पड़ेगा आपको टीम से, ठीक है। और यहाँ पे आपको एडमिन में डालना है, यहाँ पे भी आपको एडमिन डाल के अप्लाई कर देना है। तो इस तरह से आपका विंडो ओपन हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है आपको, ये जो है इसमें जाना है आपका मैनेजमेंट में जाने के बाद आपको यूनिट पैरामीटर में जाना है, ठीक है। यूनिट पैरामीटर में जाएंगे तो यहाँ पे आपको नेम फिल करना है, आपका साइट के नाम, आपका नाम, आप अपना नाम आपको नहीं फिल करना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे साइट का नाम फिल करना है, description, contact person, location, longitude और लेटीट्यूड, ये सब आपको यहाँ पे डालना है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा डालने के लिए, यहाँ पे मैं आपको उतना फिल नहीं करूंगा, मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ कहाँ पे आपको जाके फिल करना है ताकि आपको जो है कंप्लीट कमीशनिंग कर सकें। तो नेम हो गया आपका, ये डिस्क्रिप्शन हो गया, ये contact person, location, latitude, longitude हो गया, ये सब आपको डालना है, ठीक है। डालने के बाद अप्लाई करना है। उसके बाद आपको जाना है इंटरफेस मैनेजर में। यहाँ पे जो है इंटरफेस इंटरफेस मैनेजर में जो भी आपका इथरनेट स्लॉट रहेगा आप यहाँ से उसको अप कर सकते हैं, आई मीन इनेबल और डिसेबल कर सकते हैं। अप और डाउन का मतलब यही है यहाँ पे, ठीक है। अप है मतलब वो पोर्ट आपका इनेबल है। रीसेट में जाके आप जो है रीसेट कर सकते हैं, ठीक है। आपको अगर रीसेट करना है तो, तो हम कैंसिल करते हैं। फिर यहाँ आईपी में आइए और लोकल में आइए, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्त क्या है मैं आपको बता देता हूँ, ये जो है आपका जो ये डिफ़ॉल्ट आईपी है जिससे आपने लॉगिन यहाँ पे किया, जैसे वहाँ पे आपने डाल के रखा है one ninety two dot one sixty eight dot one point one, ठीक है। और आपको जो लैपटॉप में रखना है ये सेम आईपी रखना है आपको, लेकिन यहाँ पे थ्री कर देना है आपको, या टू कर देना है या फाइव कर देना है, ठीक है। इस तरह से आपको लैपटॉप में रखना है। और आप जब गोल आप जब गूगल क्रोम में अगर आप आईपी डालें तो यहाँ पे आपको ये सेम डिफ़ॉल्ट आईपी डालना पड़ेगा और सेम सबनेट मास्क आपको लैपटॉप में रखना है, ठीक है।
अगर यहाँ पे अगर आप आईपी एड्रेस चेंज करना चाहते हैं, जैसे इससे आपका इस नोड का, इस Ceragon का आपका आईपी एड्रेस आपके प्लान सेट में है, तो यहाँ पे चेंज कीजिए और चेंज करने के बाद अप्लाई कीजिए। और मेक श्योर that आपको जो जो आईपी आप चेंज कर रहे हैं, ठीक है, चेंज कर ऑटोमेटिक चेंज करने के बाद यहाँ अप्लाई जैसे कीजिएगा तो रीसेट ले लेगा, मतलब ये पूरा क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो फिर से क्या आपको करना है, फिर से ये क्रोमो को ओपन करके फिर से लॉगिन करना है। अगर लॉगिन नहीं होता है तो एक बार जो है आप जो है आईडीयू को रीसेट कीजिए, ठीक है। लेकिन आपको आईपी जो है ध्यान में रखना है कि कौन सा आईपी यहाँ पे डाल रहे हैं और अप्लाई कर रहे हैं। तो ये सब आपको करना है। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट गेटवे भी आपको डालना है, ठीक है। आईपीवी सिक्स एड्रेस वो तो आपको नहीं रहेगा। और यहाँ पे आपको देखना है, और ये जो है आपको यहाँ ध्यान में रखना है, जो यहाँ आईपी एड्रेस वर्जन सिक्स है ये इसमें ही आपको डालना है, ठीक है। तो यह ध्यान में आपको रखना है और उसके बाद अप्लाई करना है। उसके बाद आपको रिमोट में जाना है। रिमोट में भी यहाँ पे आप जो है देखिए यहाँ पे आप आईपी एड्रेस से आप चेक कर सकते हैं। लेकिन रिमोट में कब होता है ये, रिमोट में ये रिमोट आईपी टेबल है आपका, ठीक है। रिमोट मतलब लोकल का, लोकल के लिए हो गया, ये रिमोट के लिए हो गया आपका फॉरेन, दोनों फॉरेन, ठीक है। वो रिमोट का हो गया आपका स्लॉट टू से पोर्ट वन से, स्लॉट टू के पोर्ट टू से ये जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे आईपी और ये जब आपका ये आई मीन नॉट विजिबल हो जाता है किसी फॉरेन से, तो यहाँ से आप किसी फॉरेन को लॉगिन करके आप आईपी वगैरह चेंज कर सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि आईपी आपका चेंज हो जाता है फॉरेन की तरफ, कभी-कभी क्या होता है कि आईपी चेंज नहीं हो पाता है, तो फिर आपको फॉरेन पर जाके फिर लोकल लोक आई मीन चेंज करना पड़ता है। लेकिन जब आपकी ये नोड रिंग में है तो आप आसानी से कर सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा। और यहाँ पे जो है एस एन एम पी पैरामीटर में जाना है, ठीक है। तो एडमिन देखिए इनेबल है, ऑपरेशनल स्टेटस आपको अप में रखना है, ये सब आपको करना है यहाँ पे, ठीक है। सभी मतलब जो Ceragon आईडीयू है, जैसे ये Ceragon ID IDU I P twenty ten है, ठीक है, और आपको ट्वेंटी एन को भी इसी तरह से करना है। आई मीन इसमें जो जितने भी माइलस्टोन दिया हुआ है सभी मतलब सेम ही रहता है। उसके बाद आपको सॉफ्टवेयर में जाना है और वर्जन में जाना है। तो आप जो है यहाँ पे करंट वर्जन जो आपका जो मेन बोर्ड है, ठीक है, जो मेन आपका कंट्रोल बोर्ड है जिसमें हम लोग सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं, तो आप यहाँ पे रनिंग वर्जन देख सकते हैं, इंस्टॉल वर्जन देख सकते हैं और डाउनलोड वर्जन ये देख सकते हैं, ठीक है। तो ये ये भी देखिए सॉफ्टवेयर भी डिपेंड करता है, लेकिन आपका क्या है न्यू आपका ये आईडीयू है, तो आपको क्या करना है, न्यू आईडीयू का पहले आपको नोड को कमीशनिंग करना है, ठीक है। सॉफ्टवेयर तो हम बाद में भी अपडेट करेंगे, लेकिन आप सोच रहे होंगे कि सर सॉफ्टवेयर पहले हम अपडेट विदाउट सॉफ्टवेयर अपडेट किए हम पैरामीटर कैसे अपडेट करेंगे, तो दोस्त पहले से ही इसमें सॉफ्टवेयर अपडेट रहता है आपका, ठीक है। तो पहले आप कमीशनिंग कर लीजिए, फिर आपका न्यू वर्जन का अगर सॉफ्टवेयर अपडेट करना चाहते हैं तो आप अपडेट कर लीजिए। जनरली हम लोग Ceragon IDU में लोकली सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं करते हैं, ये जब नोट विजिबल हो जाता है तो वो रिमोटली कर देता है, ठीक है, वो लोग रिमोटली करते हैं। तो ये सब चीज़ें ध्यान में रखिएगा आप। तो ये सब देख सकते हैं। फिर हम आएंगे और उसके बाद हम आते हैं रेडियो में। रेडियो के में आने के बाद हम लोग जाते हैं रेडियो पैरामीटर। अब दोस्त यहाँ पे जो है देखिए, ये रेडियो स्लॉट पोर्ट वन है, रेडियो स्लॉट पोर्ट टू है। ये आपका ये लोकल जो, जो जिस आई मीन जो आप Microwave इंस्टॉल किए हैं आई मीन टावर पे, उसके साथ आपको ऑडियो अटैच किया हुआ रहता है, ठीक है। अगर आप आ, इस ऑडियो से दो लिंक चला रहे हैं तो आपको यहाँ पे पोर्ट वन और पोर्ट टू पे आपको कनेक्ट करना पड़ेगा IF cable जो Microwave से आता है, और फिर आपको जो है फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आपको डालनी पड़ेगी, टी एक्स फ्रीक्वेंसी और आर एक्स फ्रीक्वेंसी जो प्लान में दिया जाता है आपको। फिर जो आर एक्स लेवल आपको मतलब देखना है कि मतलब कितना अचीव करना है और पावर कितना रखना है। तो यहाँ पे देखिए ये जो स्लॉट टू और पोर्ट टू, ठीक है, ये जो है one two nine double three ये जो है टी एक्स फ्रीक्वेंसी यूज कर रहा है और आर एफ फ्रीक्वेंसी ये यूज कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे R X level minus thirty five दिखा रहा है, मॉडम ऐसे forty one point nine four दिखा रहा है और टी एक्स म्यूट स्टेटस आपका ऑफ रखा है, तो इसको आपको ऑफ ही रखना है, ठीक है। लेकिन ये, ये आपका मतलब अभी आर एक्स लेवल ये आया नहीं है, ठीक है, ये मतलब ऐसे ही डिफॉल्ट में दिखा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो one two, sorry one two nine double three ये जो फ्रीक्वेंसी यूज किया है, सॉरी दोस्त यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना आपको भूल गया। देखिए ये जो है फ्रीक्वेंसी अलग, आई मीन ये जो सेम फ्रीक्वेंसी आपको आ, नहीं रखना है, ठीक है। अगर, अगर इस ऑडियो से आप दो आई मीन लिंक चला रहे हैं तो आपको सेम फ्रीक्वेंसी नहीं रखना। देखिए ये इस फ्रीक्वेंसी की यूज करके पावर एट रखा है यहाँ पे, टी एक्स लेवल आपका एट है पावर और माइनस थर्टी फाइव आया है लेवल है। और ये जो है आपका मॉडेम जो एम एस सी है minus forty one point nine four है, T X mute status off है। तो इसका मतलब है कि आपका स्लॉट टू और पोर्ट टू से जो भी आपका लिंक चल रहा है, जो भी ऑडियो कनेक्टेड है उसका लिंक जो है अप है, क्योंकि माइनस थर्टी फाइव है, माइनस थर्टी फाइव लेवल है। ऐसा नहीं है कि आपका माइनस थर्टी फाइव भी कांस्टेंट है, ये मतलब आपके अकॉर्डिंग टू प्लान है, आपको प्लान में कितना लाना है आपका R S level, R X level, ठीक है। तो इस तरह से आपको देखना है। तो और यहाँ से आप अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो फ्रीक्वेंसी आप चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन अकॉर्डिंग आपको प्लान में दिया जाएगा कि कौन सा फ्रीक्वेंसी आपको डालना है।
आप यहाँ से रिफ्रेश रिफ्रेश कर दीजिए। अब लोग हम लोग रेडियो पैरामीटर में जाते हैं। रेडियो पैरामीटर में देखिए आपका जो है ये आप रखना है, ये आपका ऑपरेशनल स्टेटस अप है, माइनस थर्टी फाइव आपका आर एक्स लेवल है, टी एक्स आप आउटपुट देख सकते हैं यहाँ पे, और ये जो आपका आईपी है डिफ़ॉल्ट आईपी है अभी, न्यू आईपी जो प्लान में आईपी वो लोग हम लोग यहाँ पे अपडेट नहीं किए हैं। एटीपीसी जो ऑटोमेटिक टीएक्स पावर कंट्रोल है, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए माइनस थर्टी फाइव है, रेडियो स्लॉट टू पोर्ट टू है। इसको रिमोट एटीपीसी जो है यस करके रखना है आपको। एमआरएमसी, उसके बाद ईटीएसआई में जाना है और यहाँ पे देखिए जो है आपको स्लॉट चूज करना है, एमआरएमसी सिमेट्रिकल ईटीआई स्क्रिप्ट। यहाँ पे स्लॉट पोर्ट वन पोर्ट टू दोनों में आपको मतलब यहाँ पे जाकर और यहाँ पे देख सकते हैं आपको क्यूएम स्टेटस, ये सभी आपको कितना बैंडविड्थ क्या है ये सब रखना पड़ेगा आपको दोनों पोर्ट में। विदाउट ये ये आपका एकदम मैंडेटरी है, विदाउट इसको आई मीन फिल किए हुए आप जो है आपका जो लिंक अप नहीं हो सकता है। कभी कभी क्या होता है कि इंजीनियर इसको फिल करना भूल जाता है और बोलता है कि लिंक ही नहीं हो रहा है, I mean R X L R R X level achieve नहीं हो रहा है, तो नहीं हो पाएगा। इसको आपको एकदम मैंडेटरी है फिल करना, ठीक है, तो ये आपको ध्यान में देना है, मैं बताता हूँ आपको। फिर जाना है एक्सपिक में, ठीक है, और इसको जो है डिसेबल करके रखना है इसको, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। मल्टी रेडियो ये आपका इनेबल रहेगा। उसके बाद हम लोग आते हैं इथरनेट में, सर्विस में आते हैं। तो यहाँ से इथरनेट पोर्ट का जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको ई टी एस टू आपका यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं। आपका इस पे जो है आपका जो फोर जी और थ्री जी का जो केबल इस पे कनेक्ट होगा। ई टी एच जाइए इसके बाद, और रेडियो का भी है, ई टी एच का भी है, रेडियो का है, स्लॉट पोर्ट टू। तो इसको जो है हम क्या करेंगे, बैक आते हैं और यहाँ पे एम एन जी और सर्विस पॉइंट करते हैं, फिर रेडियो, ठीक है। रेडियो पे आने के बाद जो है सी विलेन और ये जो है चूज करना है हमको, आई मीन सॉरी आप फाइव फाइव टू हम देख सकते हैं सी विलेन। फिर जो है यहाँ पे आना है, लोकल में आना है, ठीक है। और इसको तो यहाँ पे हम आपको बताया था कि यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट आईपी डालना है, ठीक है, आईपी सिक्स एड्रेस रहेगा, ये सब चीज़ें। एक मिनट, उसके बाद आपको सर्विस में आकर और जो टू पॉइंट सेवन फाइव सेवन है और यहाँ पे सी विलेन के पास आइए, उसके बाद रेडियो पे क्लिक कीजिए, क्लिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे मार्क हो जाएगा। फिर ए टी एच पे आपको करना है और ये जो आपका सी वैल्यू आपको सेम रखना है 552 रेडियो ए टी एच दोनों के लिए। तो यहाँ से आपको एडिट करके यहाँ पे देखिए सर्विस आईडी ए टी एच हो गया, ये से आपका आ जाएगा। ये सी वैल्यू आपको 552 यहाँ पे चूज करना है और ये एनेबल रखना है, अलाउ फ्लोडिंग आपको अलाउ करना है और फिर यहाँ से आपको रिफ्रेश करके या आपको एडिट करना है तो अप्लाई कर देना है। फिजिकल इंटरफेस, आपको फिजिकल इंटरफेस यहाँ पे आपको अप करके रखना है पोर्ट 2 का, slot one, slot, slot one port two का, स्लॉट 2 पोर्ट 2 का, दोनों का आपको इनेबल इनेबल करके रखना है और भी फुल डुप्लेक्स करके रखना है, 1000 में करके रख सकते हैं आप। और ये इथरनेट स्लॉट पोर्ट हो गया आपका, जो आप जिस पे R J forty five cable connect करते हैं, जो आपका थ्री जी मीडिया है, थ्री जी फोर जी का केबल आप कनेक्ट करते हैं, उसके लिए ये है। यस, प्रोफाइल में हम लोग जाते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन सा है, क्या क्या चीज़ के लिए हम लोग करते हैं। वीडियो के लिए, वॉइस के लिए, कंट्रोल के लिए, सिग्नलिंग के लिए है, सभी चीज़ के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं। पॉलिसर प्रोफाइल टेबल मतलब, बट ये सब में हमको कुछ नहीं करना पड़ता है, आपको कुछ नहीं करना है ये सब चीज़ें, ठीक है। ये सब चीज़ें वो लोग रिमोटली चेंज करता है, जो भी according to I mean R F plan और अकॉर्डिंग टू बैंडविड्थ जो भी चेंज करना होता है वो लोग करते हैं खुद, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद हम लोग चलते हैं हाँ एक्सएमएल फाइल में, ठीक है। तो दोस्त यहाँ से आपको जो है मतलब देखिए मतलब क्या-क्या आपको पैरामीटर यहाँ से लेना है, आप यहाँ से ले सकते हैं, जैसे डिफ़ॉल्ट है, इंटरनेट प्रीमियम, क्यूएम, वीडियो, ये सब आप वहाँ से आप ले सकते हैं और यहाँ पे जो है फिल कर सकते हैं वो सब डेटा। लेकिन ये डेटा जनरली हम फिल नहीं करते हैं, ये तो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। जनरली हम लोग फिल नहीं करते हैं इसको। और उसके बाद हम लोग स्लॉट पोर्ट 2 में आएंगे और यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं, फिर से मैं आपको दिखा रहा हूँ two zero four eight Q M आपको चूज करना है, जो one twenty three M B P S, two forty three point one three M B P S का स्पीड से ये है।
तो two zero two zero four eight, ठीक है, ये देखिए आपका वन जीरो टू फोर भी होता है, फाइव वन टू भी होता है, टू फाइव सिक्स भी होता है, लेकिन आप, आप अकॉर्डिंग टू प्लान आपको चूज करना है, ठीक है। उसके हिसाब से आप जो है default internet premium Q A video I T V signal signalling ये सब आपको स्पीड सेट करना है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखना है दोस्त। ये सब चीज़ें आपको यहाँ पे देखिए टू जीरो फोर एट हम लोग ने चूज किया, उसके अकॉर्डिंग टू जो है यहाँ पे जो पॉलिसी प्रोफाइल है हम लोगों ने फिल किया है, और यहाँ पे भी देख सकते हैं। तो इस तरह से दो, दोस्त हम लोग जो है सेरागोन का में जो हम लोग कमीशनिंग करते हैं।